असलामरेकम क्या हल आप सब का मैं अमीद कर जिंग आप सब खाय रहेत होंगे अपने अपने घरों में आज डेट है 9-3-22 और डे है वाने स्टे आज मैं आपके लिए कॉस्टेंज लेकर आई हूं तो चलें जी सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कॉस्टें फोर को कॉस्टें फ स्कारण लेटर्स एसद होते हैं एसे हरूफ होते हैं जिनको हम लिखते हैं अपनी नोट बुक के उपर या अपनी इंग्लिश कॉपी के उपर पहली तीन लाइन्स के जासे कि मैं लिखे हुए हैं zwischen English लëत्रBeat 223 न होती है 9- words यह यह alphabets लिखते हैं यह हम letters लिखते हैं जी सबसे पहला जो letter है वो है B, फिर है D, फिर है F, फिर है H, फिर है K, फिर है L और फिर है T. यह जो letters हैं यह first three lines पर आते हैं English copy के पर जबाब लिखते हैं तो और इसलिए हम इनको sky letters कहते हैं. फिर उसके बाद question 5 है what are grass letters? जी grass letters क्या होते हैं? The grass letters are the letters which we write on the middle of the two lines on the notebook like हम जो हमारी जो note book होती है, हम उसमें जो grass letters होते हैं, हम उन्हें जो beach वाली line होती हैं उस पर लिखते हैं तो पहले हम इसको समझ लेते हैं कि grass letters क्या होते हैं? जी grass letters ऐसे हरूफ होते हैं जिनको हम जो दरम्यान वाली दो लाइने होती हैं उसमें हम लिखते हैं जैसे के है A, C, E, I, M, N, O, R, U, V, W, X, Z ये जो हैं ये हम मिडल वाली जो टू लाइन होती हैं इंग्लिश ये कॉपी के उपर उसमें हम लिखते हैं ये लेटर्स जो हैं ये हरूफ जो हैं उसके बाद है What are root letters? Root letters क्या होते हैं? The root letters are the letters which we write on the last three lines of the notebook Root letters ऐसे हरूफ होते हैं जिनको हम लिखते हैं आखरी तीन लाइनों के उपर अपनी notebook के उपर यानि के अपनी English notebook के उपर वो हैं G, J, P, Q, Y I hope कि आपको ये questions जो हैं वो समझ में आए होंगे Q4, Q5, Q6 जो मैंने अभी आपको समझाए हैं तो अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और साथ दूसरे लोगों को भी इस चैन को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और लाइक करें थैंक यू सो मच